नमस्ते अभिवातन आपका इनोसेंट इन्वेस्टर के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर उसके बाद बात करेंगे आई प्यो जो आई प्यो डेर सारे आये हुए हैं कहाँ पर लिस्ट होंगे बाजार लगातार तीन दिन से गिर रही है और यह कहा जाता है कि अगर बाजार में negative sentiment हो जाता है तो जो IPO's होते हैं उनके GMP पे GMP मतलब grey market premium पे एक negative असर पढ़ता है अब कोसी बात है पड़ेगा क्योंकि जब निवेस्टिकों का sentiment खराब होता है वो जो grey market में होते हैं उनका भी sentiment एक बार के लिए खराब हो जाता है, छोड़ो यार हम नहीं लेते हैं, कुछ ही इस तरीके का माहौल बन जाता है, तो बस यही हाल चाल होता है GMP में, अभी GMP क्या होता है यह समझ लीजिए, grey market premium, अब समझ लीजिए एक बार के लिए इसको आप ऐसी बाजार कह सकत हो, जो सेवी द्वारा regulated नहीं है, लेकिन trade वहाँ पर भी होता है, जाद वहाँ पर IPO में trade होता है, बस इतना समझ लीजिए, अब आपके सामने data क्या बन के आता है, जब IPO का प्राइज वहाँ पर एक premium पे चल ला हो, grey market premium, इसका मतलब क्या है कि IPO अगर 100 रुपे पे launch हुआ है और 5% का अगर वहाँ पर premium है, तो 105 पे IPO खुलने के पूरे आसार होते हैं, और ज्यादा तर chances में ये सही भी हो जाते हैं, लगबग लगबग 90% cases में GMP एकदम perfect साबित होता है, इसलिए लोग GMP को track करते हैं, हम आपको GMP समझा दिए, अभी चलेंगे चेक करेंगे आपके IPO क GMP कितना है आपने जिसमें भी apply किया हो, सब कुछ आपको बताएंगे, लेकिन जो मैंने आपको कहा कि Nifty एक बहुत ही crucial support पर आकर खड़ी है, global markets को देखते हुए और जो उपर के level पर profit booking आई, इसको समझते हुए आप हम बिलकुल ये एनवान लगा सकते हैं, GMP जो है, वो कम बेहतरीन है, और ये GMP अगर आप present scenario में calculate करोगे, जिस हिसाब से तीन दिन बाजार गिरी है, और ये 25 तारीक की date का GMP approximately है, 10-20-50 रुपए उपर यहाँ पर हो सकता है, मतलब कि 2-4% उपर नीचे GMP में आप exactly calculation नहीं दे सकते हो, तो इतना आपको मानना चाहिए, ठीक, अगर इसको समझ सकते हो, IRFC, यहाँ पर आपको सिर्फ 50-60 पैसे का premium मिल ला है, और जैसा कि मैंने इसके explanation वाली वीडियो में भी का था, कि बाजार जो है, वो growth को सम्मान देती है, यहाँ पर हमको growth access कुछ दिखाई नहीं दे रही है, तो आपको इस company में जो है, वो पैसा एक बार यहाँ पर एक बड़ा डेंट आया है, लेकिन फिर भी 125-30 रुपए का जो GMP चल ला है, यहाँ पर भी काफी ज्यादा positivity लोग दिखा रहे थे, मैंने भी इस पर वीडियो बनाई थी, आपको समझाया था, और यहाँ पर 125-130 रुपए के जो GMP चल लाही है, वो भी एक यहाँ गेन मिलने के पूरे आसार है, इस पर कल हमारी वीडियो आएगी, और यहाँ पर 80-90 रुपए का जो GMP चल लाही है, यह एक बार के लिए देखिए, ग्रे मार्केट प्रीमियम, अलग-अलग कमपनियों को अलग-अलग तरीके से सम्मान देता है, लेकिन अगर आप अगर आपके पास इन में से किसी का भी अपलीकेशन पड़ा हुआ है, आपने अपलाई किया है, तो अभी आपको बिल्कुल निश्चिंत रहने की जरूवत है, बाजार गिरी है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि आपके GMP में बड़ा डेंट आया हुआ है, लेकिन उतना बड़ा नहीं जितनी हमें, मतलब हमको लग रहा था कि बाजार इतना उपर से तीन निल लगातार गिर गई बड़ा डेंट आया होगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, अब बहुत ज्य कि सभी IPO's का बड़ियां चल ला है, जहां पर हमने अपलाई करने को कहा था, वहां पर और बहतरीन चल ला है, तो बस इतना समझ लिए जो अच्छे IPO's होते हैं, बस यह मना है किजिए कि आपको मिल बचा है, तो थोड़ा सा भईया जिसको भी मानते हो, उपर वाले को नीचे के वाले को थोड़ा सा समझ बुझा लिया, कीजिए बैया मान जाओ यार IPO दिला दो, खेर, इस्टूडेंट्स के लिए IPO समझ लीजे, वह बहुत बहतरीन चीज होता है, एक लंबा जंप मानने के लिए, अभी के लिए इतना ही मिलेंगे, फिर से किसी अच्छी वाली वीड सकते हो